फ्री लांजिंग की बात हो और फाइवर प्लेटवर्म की बात ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता तो आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं फाइवर पर अकाउंट जानेंगे क्या वो इंपोर्टन चीज़े हैं जिनका आपको ध्यान रखना है वाइल क्रियेटिंग अकाउंट अन फाइवर्म उसी के साथ ही कैसे आप अपनी प्रोफाइल को अप्टिमाइज करेंगे ज जिससे आप जादा से जादा यूजर तक पहुंच पाएं और आप काफी अच्छे फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स ले पाएं तो चलिए चलते हैं फाइवर पर और बनाते हैं एक अमेजिंग प्रोफाइल हलो एवर्मीट वेलकम यॉल उन जबलू इस क्यूब्टिक चान अब यहां पर देखेंगे वैसे फाइवर अगर आप उपन करेंगे तो यहां पर as a seller नहीं मतलब as a freelancer नहीं as a general business person अगर आपके लिए ये वाला section है यहां पर आप जैसे माल लीजे website designing आप टाइप करते हैं तो website designing से related मिरको बहुत सारे ऐसे sellers मिल जाएंगे जो की website design कर रहे ह जैसे first seller यहां पर आ रहा है I will design and redesign Wix website and Wix e-commerce something like that यहां पर I will do website UI UX design यहां पर starting at इनकी price भी आ रही है उसके अलावा आप यहां पर देखोगे इस तरह से इनकी rating भी यहां पर आ रही है और कितने लोगों ने rating दी है जैसे 268 लोगों ने rating दी है यहां पर 502 लोगों ने rating दी ह बहुत सारी rating भी यहां पर आ रही है इसके according आप price के according जो है चूज कर सकते हो अपना जिस भी seller से आप services लेना चाहते हो उसके अलावा और भी यहां पर चीज़ें फिल्टर लगा सकते हो service options अगर आप देख सकते हो seller details आप देख सकते हो budget आप यहां पर decide कर सकते हो delivery time के according कितन जल्दी आपको delivery चाहिए वह आप यहां पर set कर सकते हो pro services अगर आप लेना चाहते हो local sellers मतलब जो आपी के country में है उनसे ही अगर आप services लेना चाहते हो online sellers लेना चाहते हो तो आप यहां पर filter इसको कर सकते हो चीग है so इस तरह से as a business person या फिर अगर आपको कोई भी service लेनी है आप इस तरह से यहां पर ले सकते हो बस keyword type करो और अपना seller select करो और उससे जो है आप बात कर सकते हो इससे interaction कर सकते हो offer उससे कर सकते हो then उसके जो offer है उसको accept या counter offer आप दे सकते हो यह चीज है लेकिन हम as a seller यहां पर है तो मैं उसी account पर आपको लेके चलूँगी तो आपको यहां पर option देख रहा है become a seller ठीक है यहां पर आपको क्लिक करना है ठीक है अगर आपको all information चाहिए तो यहां पर ऐसे पढ़ भी सकते हो कुछ important जो skills अभी चल रहे हैं freelancing में वो यहां पर आपको मिल जाएंगे तो यह भी आप यहां पर देख सकते हो ठीक है उसके अलावा य है उसके according यहां पर अपना question select करके उसका answer भी यहां से ले सकते हो तो अभी हम चलते है become a seller पर इस पर हम क्लिक करेंगे तो अब यह seller वाला profile open हो गया यहां पर हमें login करना है तो यहां पर आप देख सकते हो यह कुछ यहां पर जो top sellers है उनकी photos वगरा आ रही है किस तरह से काम क करता है मैं आपको बताती हूँ कि जैसे for example मैं एक business person हूँ और मुझे अपने business के लिए website बनवानी है for example तो मैंने आपसे contact किया अप एक freelancer हो Fiverr पर और आपने मुझे quotation दिया let's say $500 का चीक है तो $500 आपने मुझे quote किया मैंने उसको offer को accept कर लिया हमारी सारी बात होगी क्या बना के देंगे आपने मुझे बोला कि 15 दिन में आपकी website बना दूंगा I said okay और $500 की हमारी deal हो गई अब यहां पर क्या होगा कि $500 जब मैं pay करूंगी तो मुझे उसके उपर एक fee देनी पड़ेगी करीब 5-6 डॉलर के आसपास मुझे fee देनी पड़ेगी एक और वो total amount जो है तो जब आप मुझे deliverables दे दोगे यानि मुझे website बना के देदोगे उसकी सारी details देदोगे 15 दिन के अंदर तो Fiverr के account से direct आपके account में पैसा आजाएगा अप जैसे अपनी 500 की deal होईगी तो आपके बास सीधा 500 नी आएगा कुछ percent 2 या 3 percent amount उसमें काट होगा जो की Fiverr की platform fee हो इस पर हम click करते हैं इसके बाद मैं आप अपनी Google ID से Apple ID से Facebook ID से login कर सकते हैं तो मैं अपनी Google ID यहां पर यूज कर रही हो तो यह देखिए Google ID यहां पर आ गई है और यहां पर अप यूजर नेम आ रहा है तो यूजर नेम आप अपने according जो है चूज कर सकते हैं जैसे कि मैं आप यहां पर यहां पर यहां तक हमारा अकाउंट जो है वह बन चुका है और अकाउंट बनने के बाद में हम जाएंगे अपनी प्रूफाइल को उप्टमाइज करने के लिए तो देखिए राइट-न साइट में यह जो प्रूफाइल को आप्टिक करेंगे और आप देखे जो भी आपके प्रूफाइल में अपने अडगे है वह यहां पर आजाएगा अभी हमारे कोई भी गिग्स नहीं है यहां पर तो अब हम क्या करेंगे कि हमरे जो प्रूफाइल है उसको हम एडिट करेंगे सबसे पहले आता है डिस्क्रिप्शन ठीक है कि यहां पर हम अपनी डिस्क्रिप्शन लिख लेते हैं यहां पर भी आपको बस एक चीज बिखना है कि जो जो आपकी आपके स्किल्स हैं जिस भी तरह का फ्री लांसिंग वर्क आप लेना चाहते हो उन सबी वर्क के कीवर्ड स्ट्राइप में यहां पर जो है आने चाहिए जैसे और एब website developer है, website developer, website developing, web developer, इस तरह के words बार-बार आपके description में repeat होने चाहिए तो चलिए जल्दी से एक अच्छा सा हम description लिख लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं तो देखिए, यहाँ पर मैंने description में लिखा है, I'm a professional frontend developer with over 5 years of experience specialization in creating visually appealing responsive websites using the latest web technologies like HTML, CSS, JavaScript and React, proficient in various frontend web development tools and frameworks like Adobe XD, Figma, Sketch, React, Angular and Vue.js, committed to delivering high quality projects on time, let's bring your project to the life together prices are negotiable and totally depend on type of work, वैसी इस तो description है, यह आगे 500 characters तक आप लिख सकते हो तो make sure करो कि उस 500 characters के अंदर सबसे पहले तो आपका एक छोटा से introduction आजाए, आप क्या करते हो, यह आजाए, कौन से tools का आप यूज करते हो, वो आजाए, उसी के साथ ही आपका experience आजाए, अगर आपने कोई एक high-end client को manage किया है, तो आप उसका mention कर सकते हो, तो आप उसका mention कर सकते हो, अपडेट भी कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है, उसी के साथ ही यहाँ पर आपकी languages है, आप languages चाहें, कोई और languages जैसे अगर आप चाहें, तो आप इस तरह से add कर सकते हो, ठीक है, इस तरह से कर दिया, और कोई language आप add करना चाहो, वो इस तरह से add हो जाएगी, ठीक है जैसे कोई आड़ करना चाहते है उसके बाद आते है skills तो skills आप वही आड़ करोगे जो की जिस भी टाइप के आप gig services दोगे जिस भी टाइप के gigs बनाओगे उससे related है जैसे की for example जैसे की web design experience level expert आड़ कर दिया और हम आड़ करते हैं जो की related है जैसे की web development experience level expert ठीक है उसी के साथ ही हम कर सकते हैं अब आपको जैसे इसको divide भी करना है जैसे for example stml ठीक है stml में भी मैं इस तरह से एड़ कर देती हूँ यह हम बेसिकले कर रहे हैं हम यह एक तरह से सकते हो यह ही अगर आप digital marketing के profile बना रहे हो तो इसमें जैसे आपका semrush tool आ जाएगा website audit वो एक skill आ जाएगा उसी के साथी back links आ जाएंगे यह skill आ जाएगा Google Analytics यह skill आ जाएगा ऐसे बहुत सारे skills आप यहां पर आड़ कर सकते हो performance marketing push marketing full marketing paid ads and so on उसी के साथ ही education आप यहां पर आड़ करोगे तो education यहां पर अच्छी खासी आड़ करो अगर आप अपने college university का नाम हाइड करना चाहते हो तो यहां पर आप कुछ भी XYZ university लिख सकते हो but I don't think उसकी ज़रुत आपको पढ़ेगी तो सबसे पहले तो मैं जैसे यह select कर लेती हूं then college हम select कर लेते हैं तसी कि यह मेरी university है title क्या था वो मैं कर देती हूं यहां से उसी के साथ ही major आप इसमें डाल दो अपने marketing यह हमने add कर दिया ठीक है उसी के साथ ही year of graduation आप अपना add कर दीजे और इसको add कर देंगे एक से जादा भी जो degree है उसको आप यहां पर वो कर सकते हैं उसी के साथ ही यह जो education आपना add की है यह भी review के लिए है मतलब एक person जो है इ इसके हम आगे बात करेंगे उसी के साथ ही कोई आपका certification है तो वो आप यहां पर add कर सकते हो ठीक है तो भई इस तरह से जैसे मैं अपना certificate लिख देती हूँ भई digital marketing कहां से मैंने किया है जैसे तो इस तरह से मैंने WS kubetek डाल दिया यहां से है na example में डाल रही हूँ उसी के स complete information आ गई बड़ इसमें जो सबसे important है वो है आपका description वाला पार्ट ठीक है यहां से आप preview करके भी अपनी profile देख सकते हैं कि user को कैसी दिखेगी यह हो गया एक photo लगा लेते हैं जल्दी से ठीक है जी तो पहले photo लगा लेते हैं फिर आगे byline लिखते हैं जैसे अभी के लिए मैं सिर्फ WSkupte का जो लोगो है वही लगा रही हूँ यह आपर यह लिखी लोगा दिया उसके बाद में आपकी story line ठीक है अब जो story line है वो एक तरह से byline भी हम इसको बोलते हैं इसमें मतलब आप अपनी profile को एक ही line में explain कर रहे हूँ ठीक है तो यह भी हम जल्दी से लिख लेते हैं जैसे की print end web developer expert in ठीक है जी तो मैंने आपर डाल दिया front end web developer मैं आपर एक और चीज़ डाल देती हूँ and web designing ठीक है तो हाँ जी तो यह देखिए अब मैंने अपनी किया बाइलाइन लिखिए कि front end web developer expert in html css js and react ठीक है तो यहाँ पर जो technologies थी उनके भी नाम आ गए web developer भी आ गया front end web developer भी आ गया और इसको हम कर देते हैं update आचा तो यह कह रहे हैं यहाँ पर यह marks नहीं आएंगे तो इनको अपने अटा देते हैं कोई बात नहीं ठीक है इस तरह से ठीक है जी तो यह हमारी जो है byline हो गई यह हमारे description हो गया यह हमारी बाकी की सारी information हो गई तो यह देखिए हमारी profile है यहाँ पर update हो चुकी है बन चुकी है अब हम next video में बात करेंगे कि कैसे आप fiber पर gigs बना के यानि अपनी services को list करके कैसे बहुत सारा पैसा earn कर सकते हैं तो मिलते हैं आप से next video में तब तक keep learning